अभी जादा दिन बीते नहीं है जब विराथ कोली से ODI की भी कप्तानी ले ली गई थी और डिसंबर के महिने में उनको ODI की कप्तानी से भी मुक्त कर दिया गया था और उसके बास से पहुत सारी ऐसे ख़वर चली कि विराथ कोली और रोई शर्मा के बीच में रिलेशन ठीक नहीं है दोनों एक दूसरे को पसंद नहीं करते हैं इगो का जो क्लैश है वो साफ तोर पर इंडिन क्रिकेट में देखने को मिल रहा है लेकिन लेजंड बल्लेबास सुनिल गवासकर ने इन सारी बातों पर अब एक तरीके से कहेंगे कि फुल स्टॉप लगा दिया है लेक कई सारे लोगों ने इस तरीकी की खबर चलाई कि क्या पता विराच कोली जुए वो रोई शर्मा की कप्तानी में बहतर परफॉर्मस नहीं करेंगे ताकि उनको लगेगा कि या रोई शर्मा की कप्तानी में टीम इंडिया बहतर ना रिजल्ट ले आए लेकिन उनने का कि को को सिक्योर करने के लिए कभी भी जब आप नैशनल टीम के लिए खेलते हैं तो इस तरीकी की बाते नहीं सोचते हैं और ये बात बिलकुल सही भी है और इसलिए सुरिल गवासकर जी ने काया कि ये नॉंसेंस बाते हैं इस बात में बिलकुल भी सचाई नहीं है लेकिन बड उनों के बीच पे बहुत बड़ी आ रिलेशन है तो फिर हो सकता था कि ये जो चीजें हैं ये इतनी आप की तरह फैलती नहीं लेकिन कम से कम सुनेल गवासकर सर ने आकर कह तो दिया है ये बात बहुत बड़ी बात है और पिछले माच में अगेंस वेस्ट इंडीज हमने कर जा रहें और रोहित शर्मा को बहुत अच्छे तरीके से गाइड किया पिछले माच में तो इसी तरीके का नसारा इंडियन क्रिकेट फैंस देखना चाहते हम भी देखना चाहते आप भी देखना चाहते आपको क्यासी लगी इस स्टोरी आप हमें जरूर बताईएगा करने जेगा और चैनल को भी आप जरूर सब्सक्राइब करने जेगा